नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं civil engineering support. दोस्तों, मैंने कुछ दिन पहले आपको सेप्टिक टैंक के बगल में बन रहे soakpit के बारे में बिल्कुल डिटेल में जानकारी दी थी और आज मैं आपको इस soakpit का जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है इसका plumbing work, वो मैं आपको आज दिखाने वाला हूं कि किस तरह से इसका प्लम्बिंग किया जाता है, मतलब कि पाइप कहाँ पे इसका इनलेट होता है, आउटलेट होता है, ताकि आप जब अपने लिए soakpit बनवाएं तो आप टेक्निकली सही soakpit बनवा पाएँ। दोस्तों देख सकते हैं सेप्टिक टैंक से सीधे तौर पे यहाँ पे जो बीच में ये टावर मैंने बताया था ना आपको, उसी में आपको इनलेट दोस्तों लेना है। ये soakpit राइट साइड में जो ये देखिए, ये दोस्तों सेप्टिक टैंक की तरफ से आया है और राइट लेफ्ट साइड में देख रहे हैं ये हमारा आउटलेट है, ठीक है। लेकिन दोनों का जब लेवल को देखेंगे दोस्तों तो दोनों के लेवल में आपको अंतर पता चलेगा। अगर देखेंगे तो इसके ऊपर दाहिने साइड वाला में एक ईंट दिख रहा होगा और लेफ्ट साइड वाला में आपको दो ईंट दिख रहा होगा, जबकि ढक्कन का जो लेवल है वो सेम है दोस्तों। तो आप यहाँ से देख पा रहे हैं कि बिल्कुल एक ईंट यानी कि लगभग लगभग तीन इंच का दोस्तों इसके इनलेट और आउटलेट में अंतर रखा गया है, ताकि कंटिन्यूअस पानी का फ्लो बना रहे दोस्तों, ओवरफ्लो ना करे। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने सेप्टिक टैंक के बगल में अगर soakpit बनवाएंगे तो आप plumbing work कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं जानकारी आपके काम का होगा। बहुत छोटा सा वीडियो है इसलिए आपको मैंने soakpit के प्लम्बिंग के बारे में बताया। धन्यवाद।